स्वागत आपका प्रॉफिट मार्ट के यूट्यूब चैनल में आई अब देखते कल के लिए और पर्सों के लिए अगले एक-दो दिन के व्यू से किस तरह से लग रहा है निफ्टी और बैंक निफ्टी का सेटप और एक चीज में और एक आज इस वीडियो के माध्यम से यहर वीडियो में आपको एक से दो स्टॉक रिकमेंडेशन दिये जाएंगे जो टिपिकली मोमेंटम स्टॉक पिक्स होंगे जिनके शॉर्ट टम में एक बड़त की आप जिसमें का एक्शन एक्सपेक्टेड होगा तो उस तरह के पिक्स हम आज से आपके साथ शेयर करेंग तो चलिए देखते निफ्टी और बैंक निफ्टी का सेटप किस तरह से लग रहा है तो आज जैसे हम ने देखा कि एक बहुत लाकलस्टर सेशन रहा दिन बर लेकिन मंदी पूरे दिन बर आज मार्केट में आवी रही और सुबह जिस तरह से ओपनिंग मिला था उसके मार्केट पहले ही वीक नोट पर उपन और उसके बाद कंटीनियूस लेक सेलिंग मार्केट में आता गया और अक्रॉस द बोर्ड सारे स्टॉक में आज बहुत आग्रेसिव सेलिंग देखा गया तो लगने रहा था कि जो बॉटम से कोई रिकावरी हो पाएगी लेकिन मार् तक निफ्टी का सवाल है तो निफ्टी का 9200 के थोड़ा सा ही नीचे आज क्लोज मिला है लेकिन टेक्निकली स्पीकिंग आज निफ्टी ने अपना जो एक नीचे का दायरा था उसको होल्ड किया बले ही सुबह आज उसमें दिकावली देखी गई निफ्टी का एक जो सपोर्ट जोने वहां पर उसको टेस्ट जरूर किया निफ्टी ने लेकिन वहां से पांस बैक भी हमको देखने को मिला है तो अगले एक दो दिन के व्यूज से अगर देखेंगे तो निफ्टी का एक 9400-430 के रेंज में एक रेजिस्टन्स आएगा और अंदर डाउनसाइड निफ्टी का एक सपोर्ट जो निकल गाएगा और 9000-9500 इस रेंज में आएगा तो ब्रॉडली एक रेंज लग रहा है जिसमें निफ्टी अगले एक दो दिन में स्विंग दिखा सकता है ट्रेड कर सकता है लेकिन कोई डारेक्शनल मूव के लिए अपर में 9400-4440 यह जोन है तो इस रेंज में ही लग रहा है कि निफ्टी अगले एक दो दिन में करवार गरेगा अलारकि वोलाटलिटी बहुत ज्यादा रहेगी जैसा कि हमने इसके पहले भी बताया था कि फ्लक्ट्वेशन आपको ज़रूर मार्केट में देखने को लेकिन ब्रॉडली एक रेंज लग रहा है जिसमें इंडेक्स रहेगा जाब तक बैंक निफ्टी का सवल है तो बैंक निफ्टी में भी आज हमने बहुत ज्यादा विक्वाली देखी सुबह जब निफ्टी एक सवा परसेंट नीचे था तब बैंक निफ्टी तीन अच्छी का सी बाइंग इमर्ज वी और उपर की तरफ एक अच्छा पूल बैक इंडेक्स ने देखा है तो अभी आज जो बैंक निफ्टी का क्लोज है वो करीप 8,950 का है लेकिन एक चीज यहां पर ज़रूर मैं खहना चाहूंगा कि यह निफ्टी का जो लोर रेंज था रेंज बैंक निफ्टी में बैक बीते कुछ सत्रों से अपना कंटिन्यूसली मेंटेन किया था 18,800-900 का रेंज उसको आज बैंक निफ्टी ने विल्कुल जबरदस तरीके से तोड़ दिया था और क्लोजिंग भी 18,900 के असपस ही आया है तो यह थोड़ा सा वीक साहिने बै पीचे में एक 18,300-400 के रेंज में एक सपोर्ट बैंक निफ्टी लेने की कोशिश कर सकता है और उपर में अभी जब तक बैंक निफ्टी 19,500-550 इस रेंज के बाहर क्लोजिंग बेसिस पे नहीं निकल दा तब तक बैंक निफ्टी में शॉर्ट टम वेरी शॉर्ट टम के व अगले दो से तीन सेशन के लिए जिसमें की नीचे की तरफ 18,300 और उपर की तरफ 19,500-550 यह उसका जोन लग रहा है तो फ्लक्टुएशन तो ही भी रहेगा नो डाउट लेकिन जिस तरह का एक सेलिंग हमने बैंक स्टॉक्स में देखा है इस भी आ हो एक्सेस बैंक हो या क प्रीड कर पाना बहुत मिश्किल होता है कि प्रीशाइब किस लेवल से इंडेक्स गुमेगा या किस लेवल तक जाके उसका एक उपर का एक रेजिस्टंस बनेगा तो यह फ्लक्टुएशन बहुत वाइल्ड है इसको ट्रेडस को थोड़ा इसके साथ बैर करना पड़ेग अगले दो तीन सेशन के लिए लेकिन ब्रॉडली उसका रेंज जो लग रहा है वह अटरा जार तीन सो और उपर में उनी सेर पासो चेसो यह उसका एक रेंज लग रहा है तो उसमें एक सबसे अच्छा विकल्प तो यह है कि नीचे के तरफ अगर निफ्टी बैंक और उसका तरगेट रहेगा राउन नाइटीन थाजन फाइंड़ सिक्सांड़ सम्वेर इस रेंज में तो यह एक ट्रेड किया जा सकता है और उपर की तरफ अगर बैंक निफ्टी पहले बान लीजिए उनीस पासो की तरफ बढ़ जाद है तो वह एक अच्छा जोन होगा जहां पर एक शॉट इनिशेट किया जा सकता है वो तो स्टॉप लॉस ऑफ 300 पॉइंट ऑन अगर सेट उनीस अजर आट्सो काट्सो बजास कास पास स्टॉप लॉस रहेगा और नीचे में फिर उसका टारगेट रहेगा रहेगा तो ब्रॉडली एक रेंज लग रहा है जिस जो दो स्टॉप्स हमने चुने जो जिसमें एक टेकनिकली अच्छा सेट अप देखने को मिला और बहुत अच्छा ब्रेकाउड भी उसमें देखने को मिला है क्लोजिंग बिसेश पर तो पहला स्टॉप है भारती एरेटेल बारती एरेटेल में आज हमने करीब 560 के असपा साके वही से रिवर्स हो जाता था इन फेक्ट लास्ट के कुछ पाच्छे दिन का अगर हम चार्ट देखे तो उसमें कंसॉलिडेशन हो रहा था स्टॉप में 15 रूपे के रेंज 15-18 रूपे के रेंज में स्टॉप बिल्कुल सीमीत दारे में चल रहा था और उपर में 550 के पर निकल नहीं पा रहा था लेकिन आज जिस तरह का मोमेंटम हमने तौर्ड देंड स्टॉप में देखा है तो एक जबरदस एक्शन उसमें देखा गया और यह 560 के असपास का उसका क्लोज है जो की टेक्निकल एक अच्छा ब्रिक आउट है तो यह स्टॉप में लग रहा अच्छा जोन होगा जहां पर उसमें इंटर हो सकते है और आपका स्टॉप लॉस रहेगा आराउंड 540 के असपास और 538, 540 के असपास आपका एक स्टॉप लॉस होगा और उपर में आप आराउंड 580 तक के टार्गेट उसमें देख सकते हैं दूसरा जो स्टॉप हमने देखा है चुना है टेक्निकल पिक आज जो अच्छा हमको लग रहा है तो वह और बिंदो फार्मा जो एक फार्मा स् पर्फर्मा की अल्रीड़ी देखा और पहले यह स्टॉप काफी ज्यादा चल चुके ते और यह थकावर्ट सी प्रेकश्यूट में आगय तो एक अपर कि दरब तो अबी तक 690 के असपास और फार्मा का क्लोज अभी तक यह स्टॉप 680 के आसपास आके हर बार रिवर्स हो रहा था लास के कुछ दिनों से और उसके उपर वो सस्टेन ही नहीं हो पारा था क्योंकि हर बार वहाँ पे रिन्यूर छोड़ा सप्लाई उसमें आ जाता था और वाइं थोड़ा कमदोर हो जाता था तो इस वैसे यह स्टॉक 80 के उपर जादा सस्टेन नहीं हो परा था लेकिन आज हमने जिस तरह से 690 का क्लोजिस में देखा है तो वह एक डिसस्यू ब्रेक आउट लग रहा है स्टॉक्स में और डेली क्लोजिंग के अगर बात करें तो मेरे कहल से में 2019 के बाद पहली बार इतने उपर के लेवल में स्टॉक्स ने क्लोज दिया है सो एक हाइस क्लोजिंग के सकते हैं लास्ट के एक साल अरो फार्म आगा तो टेकनिकली तो बहुत अच्छा लग रहा है और मोमेंटम प्ले भी अच्छा लग रहा है अगले दो तीन सेशन के व्यू से अगर इसको देखे तो यह स्टॉक्स में भी मेरी स कोशी हो सकती है और नीचे में आपका जो स्टॉप लॉस बनेगा वो करीब 660-65 जो में आपका एक स्टॉप लॉस प्लेस होगा और उपर में इसका जो टार्गेट बनता है वो करीब 725-728 तक के इसके टार्गेट बनते है तो एक काफी अच्छा रिस्क रेवाड भी उसम एक रच्स फार्मां तो देखते हैं अब होरा मार्केट के लिए बाकई किस तरह से रख्यूज मिलते हैं लेकिन आज जैसे हम जानते कि बहरत के प्रतान मंत्री मोदी जी का शाम को 8 बजए देश को संबोदन है तो उसमें देखते हैं निकल के आता है हो सकता है लॉकडाॉ सबसे बड़ा चैलेंज यह लग रहा है कि एकोनोमी को ओपन अप करते समय यह इस बात का भी ध्यान रखा जाए कि वाइरस ज्यादा फैले नहीं लोग में तो यह थोड़ा सा चैलेंजिंग टास्क गवर्मेंट के लिए अस अफनाव लग रहा है लेकिन देखते हैं किस तरह से चीज़े डेवलोप होती है अगले एक दो सेशन में तो ब्रॉडली इंडेक्स में वोलाटलिटी कंटीनू रहेगी और ट्रेडर्स आज जैसे हमने दो स सेशन के लिए थोड़ा ट्रेडर्स दिख सकते हैं हाला कि स्टॉप लॉस इसमें जुरू लगा है जो रिकमेंट किये गया है क्योंकि मार्केट में फ्लक्ट्वेशन बहुत हैवी है लेकिन ये दो स्टॉक से जिसमें हमको लग रहे है कि उपर की तरफ एक अच्छा